नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Tar vs Pir के बीच जो खेला जाएगा जिब्राल्टर T10 का मैच। गाइस टी ए आर ने अपना दोनों मैच हारा है, सॉरी जीता है। जिस टीम को हराया ना दोनों मैच, उसी टीम के अगेंस्ट पी आई आर ने दोनों मैच हारा है। तो इसका मतलब क्या निकल के आता है, टी ए आर अगर अब तक का परफॉर्मेंस देखोगे तो एक बेटर टीम है, बट मैं ना आपको वीडियो में समझा दूंगा कौन से प्लेयर इस मैच में पंत हो सकता है। खास करके मेरे हिसाब से बैटिंग सेक्शन में एंड ऑलराउंडर सेक्शन में एक सबसे बड़े पंत छुपा हुआ है। कौन है वो, उसका रिकॉर्ड मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा, पास्ट रिकॉर्ड भी बोलूंगा। मेक श्योर करो आप वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना एंड न्यू हो तो इन्फॉर्मेशन दूंगा। बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है नेक्स्ट वीक से यूरोपियन क्रिकेट लीग, इसी वीक पे खत्म हो जाएगा जिब्राल्टर T10। तो गाइस क्या करना है, हमको चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब करना है गाइस, बिकॉज ना यूरोपियन क्रिकेट लीग बड़ा सीरीज होगा जो गाइस कुल मिला के शायद 40 से अबोव 42 या 41 डेज का होगा सीरीज। उसका एक्सक्लूसिव कवरेज आपको इस चैनल में मिलेंगे, मिलेंगे सभी डोमेस्टिक मैचेस के कवरेज, बड़े मैचेस बांग्लादेश टी ट्वेंटी जैसे मैचेस का गाइस आपको मिलता है फाइनल टीम कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो आप टेलीग्राम भी ज्वाइन हो जाना, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड कर दूंगा जहां से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। इस मैच का भी फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट सेक्शन में जो लिंक पिन किया हुआ रहेगा ना ब्लू कलर का, उससे आप बहुत इजीली टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो, या फिर ना आप सर्च भी कर सकते हो at the rate teams F D F. Prefer करूंगा मैं आप लिंक से ही ज्वाइन होना, ताकि आप ना गलती से भी दूसरे जगह पे ना जाओ जहाँ पे पेड प्रमोशंस होते हैं, ठीक है। लाइक जो पेड होते हैं ना, बहुत सारे पेड चैनल्स होते हैं, हमारे हम लोग कुछ पेड चैनल नहीं है, एकदम कंप्लीटली फ्री चैनल है, तो आप लोग ज्वाइन हो सकते हो डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट सेक्शन वाला लिंक से। तो आता हूँ मैं इस मैच के एनालिसिस में। यूरोपा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पे ग्राउंड पे खेला जाएगा। देखो यहाँ पे ना मैं पास जब रिकॉर्ड देख रहा था ना डोमेस्टिक इंडोर टी टेंस वगैरह का और भी गाइस अदर्स मैचेस, तो 90 से 100 थे एवरेज स्कोर। बट इस बार क्या किया, आप अगर देखोगे ग्राउंड साइज वो ना बहुत ज़्यादा छोटा कर दिया रोप से ग्राउंड को, जितना साइज है उससे भी बहुत छोटा कर दिया, तो जिसके कारण ना इतना छोटा ग्राउंड है, एक्चुअली गोल भी नहीं है ग्राउंड, ग्राउंड कैसा है ना ऐसा शेप का है, ठीक है, रग्बी ग्राउंड जैसा है गाइस, ये एक्चुअली रग्बी ग्राउंड ही है जो और भी छोटा किया गया है, जिसके कारण ना जो साइड बाउंड्रीज है ना बहुत ज़्यादा छोटा है। और देखना आप प्लेयर्स लोग ज़्यादा गाइस शॉर्ट साइड में खेल रहे हैं और पिच में ना बाउंस है। अब पिच में अगर बाउंस होता है ना तो आपको ना पुल शॉट्स में कनेक्ट अच्छा कनेक्ट होता है और इक्वल बाउंस है, तो इस ग्राउंड पे रन बहुत बन रहे हैं और जो साइड में ज़्यादा शॉट्स खेलते हैं ना उनको ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा है। हाँ नो डाउट स्ट्रेट बाउंड्रीज भी बहुत बड़ा नहीं है, but compare to side boundaries straight boundary थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे रन बनेंगे, मुझे लगता है कि दोनों टीम कैपेबल है गाइस 120 रन के आसपास बनाने का, 100 प्लस ही बनेगा रन, देख लेना आप लोग। क्लियर वेदर रहेगा। For final update, for future update 10 बजे से पहले तक आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। कुछ मैंने गाइस वर्ड्स को यूज़ किया था, आप नीचे देख सकोगे, मैं जब रिकॉर्ड आपको समझाऊंगा। इनको आप I for international, D for domestic, E for E C S, ऐसे पास्ट रिकॉर्ड में हेल्प होता है और बहुत ज़्यादा पास्ट रिकॉर्ड हम लोग डिस्कस करते हैं, इसलिए मैंने कुछ छोटे छोटे टर्म्स भी यूज़ किए हैं गाइस इस सीरीज़ के लिए। टी ए आर देखोगे ना दो मैच, तो यहाँ से क्या निकल के आता है विकी सेक्शन में मेरे हिसाब से हम लोग ना गेस्ट को नहीं लेंगे, हम लोग किसको लेंगे, फेरारी को लेंगे। तो इस यहाँ पे हम लोग ज़्यादा सोचेंगे नहीं, ऐसे भी हमें एक ही प्लेयर लेना पड़ेगा अगर टीम कॉम्बिनेशन बेटर बनाना है तो। गाउस ठीक ठाक पीक है गाइस, तो आपको लेना पड़ेगा। लास्ट मैच में पचपन बनाया था, ऐसा नहीं बहुत मुझे अच्छे लगे, बट हाँ डिसेंट है। मैं वाइस कैप्टन नहीं बनाऊंगा, कैप्टन भी नहीं बनाऊंगा शायद, स्मॉल लीग में जेल में तो कर सकते हैं हम लोग रोटेशन, बिकॉज बॉलिंग नहीं कराएगा, बट ये ना बॉलिंग करा सकता है गाइस। मैं नीचे रिकॉर्ड बताऊंगा तब आप समझोगे। जे वेस्ट एक मैच में आठ, एक मैच में सत्ताईस। अब इस टीम से ना मुझे जो सबसे बड़े प्लेयर और सबसे अच्छे लगे ना वो है एस नायक। ये एक कमाल का प्लेयर है, बहुत अच्छा हिटिंग कराता है। बैट फर्स्ट करेगा ना तो ये टू डाउन में आके भी गाइस पचास मार सकता है। रिपीट करूँ, बैट फर्स्ट करेगा तो ही, बैट सेकंड नहीं। तो बैट फर्स्ट करेगा तो कैप्टन बना सकते हो आप लोग, बैट सेकंड करेगा तो हम लोग वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। ए पाई एक अच्छा प्लेयर है जिनका अगर देखोगे ना spin, right arm off spinner है, बट इनका स्पिन में भी ना बॉल का स्पीड ठीक ठाक है। अब तक बहुत ज़्यादा विकेट निकाला नहीं है, बट बहुत बढ़िया हीटर है एंड हाई चांस है, मेरे हिसाब से हाई चांस है कि ना गेस्ट को नीचे भेजा जाएगा और पाई एज अ ओपनर प्ले करेगा। पाई इंटरनेशनल में ओपन करता है और अगर ओपनिंग किया ना, इससे डिफेंशियल पंत एज अ कैप्टनसी कोई नहीं होगा। मैं नहीं बता रहा हूँ कि आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, बट हाँ जीएल मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो। मानव नायक आएंगे जो दो दो ओवर डाल रहा है, डिसेंट बॉलिंग करा रहा है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एम केली जिन्होंने लास्ट मैच में दो ओवर डेथ में एक ओवर कराया था, लास्ट ओवर बहुत अच्छा बॉलिंग किया था गाइस। मैं इनका देख रहा था, क्या हाईलाइट्स देख रहा था, तो जहाँ पे मैंने देखा कि इनके पास थोड़ा स्किडी नेचर का पेस है, तो डिसेंट पिक है, फिलहाल हम लोग लेके चलेंगे बॉलिंग सेक्शन से, ठीक है। जहीदुद्दीन फिलहाल हम लोग नहीं लेंगे, बहुत डाउन द लेग बॉलिंग जा रहा था जो पिटाई भी हुआ है। ओफ्रीला ठीक ठाक बॉलिंग किया है, दोनों मैच में विकेट निकाले हैं, बेसिकली मिडल ओवर्स में बॉलिंग कराते हैं। मेरे हिसाब से पावर प्ले में पिटाई ज़्यादा होगा कंपेयर टू मिडल ओवर्स, तो मेरी टीम में इनको लेके चलना ही पड़ेगा। ओपनिंग बॉलिंग कौन है? एस नायक है, अविनाश पाई है, ए ओफिल्ला है, डेथ में ए ओफिल्ला, एम नायक, एम केली। गाइस यहाँ पे ना पांच रिकॉर्ड है, आप चाहो तो रिव्यू कर सकते हो, बट मैंने एक प्लेयर का नाम बता रहा हूँ, बालाजी अविनाश पाई। फर्स्ट मैच में मेरा ना ये एकदम डिफॉल्ट पिक था। इन्होंने ई सी एस में तो अब तक बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस किया नहीं है, बॉलिंग से विकेट निकाले, बट इंटरनेशनल में ना नौ मैच में 42 का एवरेज से तीन सौ चौंतीस रन, बहुत अच्छा प्लेयर है। एक दो बॉल ना इनको देखना पड़ता है फिर ये खेल सकते हैं, अच्छा प्लेयर है, बार बार बता रहा हूँ, एक आधा मैच देखना कुछ अलग ही करेगा। और हाँ ओपनिंग आना पड़ेगा तभी ये अच्छा खेलेंगे, अदरवाइज थोड़े चांसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि ऐसे भी स्पिनर्स जो है ना इनका भरपूर पिटाई हो रहा है इस सीरीज़ में, ठीक है। और मानव नायक ई सी एस में रिकॉर्ड अच्छा है, बट साइड बाउंड्री छोटा होने के कारण ना स्पिनर्स को बहुत इश्यूज हो रहे हैं, खास करके जो स्पिनर्स फ्लाइट देते हैं ना उनको ज़्यादा इशू हो रहा है मेरे हिसाब से, क्योंकि क्रॉस बैटेड शॉट हल्का बैट में लगने से भी बाउंड्री निकल रहे हैं और आउटफील्ड ना बहुत ज़्यादा तेज़ है गाइस, एक्चुअली कारपेट जैसा आउटफील्ड है तो ज़्यादा ही फास्ट है गाइस, ठीक है, पूरा पूरा आर्टिफिशियल टर्फ है। एडम ऑफ्रीला पाँच मैच में पंद्रह ओवर में चार विकेट निकाले थे इन्होंने इंटरनेशनल में। समीर नायक गाइस ई सी एस में रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और बहुत बढ़िया हिटर है गाइस समीर नायक, ठीक है। बॉलिंग से भी ज़्यादा ना मेरे हिसाब से हिटिंग से ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं, बॉलिंग से भी दे सकते हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, पावर प्ले में एक ओवर डालता है, पावर प्ले में शायद विकेट ना मिले बट मिडिल ओवर्स में मिलेंगे। बट मैं रिपीटेडली बता रहा हूँ, बैट फर्स्ट करेगा तो बहुत बेटर हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा नहीं इनको गाइस बीस बॉल में पचास मारना आता है, तो बैटिंग फर्स्ट करेंगे, अगर शुरू में एक आधा विकेट गिर गया तो इनका फायदा है गाइस, बहुत भयंकर पिटाई करके निकल जाएंगे। पी I R से मैं बताऊँ ना, फेरारी मेरे हिसाब से विकी सेक्शन से बेटर चॉइस है कंपेयर टू गेस्ट। गेस्ट इस मैच में शतक भी मार सकता है, दोहरा शतक भी मार सकता है, बट मैं स्टिल मैं प्रेफर करूँगा फेरारी इंटरनेशनल प्लेयर, हमें लेके चलना है। एल ब्रूस बहुत अच्छा बैटिंग कर किया था लास्ट मैच में, और गाइस थोड़ा सा इनका इशू है क्रॉस बैटेड खेलते हैं, अदरवाइज मेरे हिसाब से अगर टेम्परमेंट ठीक बैठ गया ना, मेरे हिसाब से ये ना पचास आराम से ठोक सकता है, इतना ज़्यादा अच्छा मुझे लगता है। बॉलिंग से भी अच्छा प्लेयर है, यंग प्लेयर है, मेरे हिसाब से एल ब्रूस बहुत बढ़िया कैप्टन ऑप्शन है। और बिकॉज ये ओपनिंग कर रहा है तो मेरे हिसाब से समीर नायक से थोड़ा बैटिंग से एडवांटेज हो सकता है, बट मैं रिपीटेडली बता रहा हूँ एक इशू है इनका, मैंने देखा जो है बहुत ज़्यादा क्रॉस बैटेड शॉट खेलता है, ठीक है। तो ये अगर सीधा खेलने लगेगा या फिर ऑफ का बॉल ऑफ में, लेग का बॉल लेग में, तो ये बहुत बड़ा स्कोर कर सकेगा इस सीरीज़ में, देख लेना अगर इन्होंने खेला। बिकॉज लास्ट मैच में शायद इनिंग जो बड़ा स्कोर का टारगेट गाइस था इनका दिमाग में, तो इसीलिए शायद इन्होंने बहुत ज़्यादा क्रॉस बैटेड खेला है, अदरवाइज प्लेयर अच्छा है, रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। आतोलोई, इन्होंने ना ठीक ठाक हिटिंग कराया था और बहुत जोर से मारता है और पुल शॉट अच्छा खेलता है, तो इस ग्राउंड पे पुल शॉट जो अच्छा खेलता है ना प्लेयर, वो मेरे हिसाब से ना बड़ा पॉइंट कर सकता है। एन हुसैन गाइस थोड़ा क्रॉस बैटेड शॉट खेलते हैं, लास्ट मैच में एक चौका भी मारा था। एक्चुअली ये थोड़ा मतलब जब स्टांस है इनका थोड़ा सा गाइस क्रॉस है, जो इनको ना लेग साइड और guys deep mid wicket side में अच्छा खिलाता है, ठीक है। बट लास्ट मैच में मैंने जब देखा था ये बोल्ड हुआ था, किसके अगेंस्ट हुआ था, जे होरोक्स, जिनके पास थोड़ा एक्स्ट्रा पेस था। अब ये भी इस मैच में पंत हो सकते हैं, बट फिलहाल आप दोनों में से अतोलोए और एन हुसैन से किसी एक को ले सकते हो। तो मैं मानता हूँ ना अतोलोए जो थोड़ा ऊपर बैटिंग किया, एक ओवर डाला है, इसको हम लोग ले लेंगे, जो बॉल बहुत जोर से मारता है और पुल शॉट मैंने देखा था अच्छा खेल रहा था ये। रवि पंचल का पिटाई हुआ था लास्ट मैच में, और हैचमैन हो गया, दो ओवर डाले दोनों मैच में, दो दो ओवर। बॉलिंग सेक्शन में ज़्यादा कंपटीशन नहीं, दो ओवर वाले बॉलर को हमें लेके चलना पड़ेगा। निखिल अडवाणी बहुत बढ़िया बॉलिंग किया, दो विकेट निकाला था, बट बैटिंग ज़्यादा कर नहीं रहा है और इस सीरीज़ में मेरे हिसाब से बैटिंग जो नहीं कर रहा है ना, उनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना मुश्किल है। जैसे कि लास्ट मैच में बहुत बंदा एम हंटर को लेके फंस गया था, मैंने ऑडियो में भी डाला था, हंटर नीचे बैटिंग किया था, तो ये सब आपको समझना पड़ेगा। तरार को लास्ट मैच में नीचे प्रमोट किया गया था, शायद हम लोग फिलहाल इनको इग्नोर करेंगे, बट ये ऊपर में खेलता है तो हमें लेना पड़ेगा। डब्ल्यू पीटर्स के एक में एक ही ओवर में पिटाई पिटाई हुआ, पिटाई छोड़ दो, ठीक है। अब यहाँ से भी अगर आप देखोगे ना थोड़े से रिकॉर्ड, उससे पहले ना एल ब्रूस हैचमैन आपको पावर प्ले में करते हुए दिखा था, डेथ में भी हैचमैन और एल ब्रूस आए थे। निखिल अडवाणी एक, एक आधा ओवर डेथ में डाल सकता है। गाइस अडवाणी बहुत ज़्यादा फ्लाइट देता है और एक्चुअली क्या होता है देखो, साइड बाउंड्री छोटा है और ये इतना ज़्यादा फ्लाइट देता है ना, एकदम ओवर पिच बॉल है। अब अगर आप समझो क्रॉस बैटेड शॉट खेल रहे हो, ओवर पिच बॉल को मिस होने से बोल्ड होने के बहुत चांसेस है, रेदर देन अगर बैट्समैन सीधा खेलने लगेगा इनको तो बहुत ज़्यादा स्कोर करने करने को मिलेगा। बट ये इतना आगे बॉल डालता है ना, वहाँ से गाइस स्लॉग स्वीप खेलना आइदर आपका बॉल फुल टॉस होके बैट में लगेगा, अदरवाइज बहुत मुश्किल होगा और बहुत ज़्यादा गाइस एक्यूरेटली कनेक्ट करना पड़ेगा। मैंने देखा एक आधा प्लेयर इनको जब ये लास्ट मैच में शायद इनको दो विकेट मिला था, निखिल अडवाणी को। तो मैंने देख रहा था इन्होंने एक बोल्ड भी किया था जहाँ पे प्लेयर जो है ना वो गाइस ड्रिफ्ट बॉल हल्का सा ड्रिफ्ट हुआ था, बट मेरे हिसाब से ज़्यादा इशू हो रहा है कि ये बहुत ज़्यादा आगे कर रहा है, फ्लाइट कर रहा है, और बैट्समैन अगर सीधा खेलने का कोशिश करेगा तो ऑलमोस्ट हर बॉल स्लॉट में है तो छक्का भी लगेगा। तो एक आधा ओवर में मुझे लगता है कि निखिल अडवाणी का बीस बाईस पिटाई हो सकता है अगर ये आगे ही बॉल डालते हैं। अगर खींच के बॉल किया तो अच्छा प्लेयर है, इंटरनेशनल भी है, तो ध्यान के रखना, अपनी टीम में तो रखना ही पड़ेगा। एल ब्रूस है, निखिल अडवाणी है, आर हचमैन। अब ये थोड़े से पांच रिकॉर्ड है जहाँ पे फरारी आपको इंटरनेशनल में एक आधा मैच खेलते हुए दिखा है, बट डिसेंट प्लेयर है मेरे हिसाब से। विकी सेक्शन से ऑब्वियस सा बात है, बेस्ट चॉइस है। क्रिस डिलानी अगर खेलता है ना ये टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बन जाएगा, बहुत बहुत ज़्यादा हिटिंग कराता है और श्योर शॉट आपको ओपनिंग करते हुए दिखेगा। रिपीट करूँ, क्रिस डिलानी अगर खेलता है तो आपकी टीम में must have must have and must have होना चाहिए, ठीक है। अब थोड़ा सा पास रिकॉर्ड है, आप चाहो तो हल्का सा रिव्यू कर सकते हो आपके अकॉर्डिंग। कुछ क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, बट आफ्टर टॉस नहीं, बिफोर टॉस, ठीक है। कैप्टन चॉइसेस में क्या निकल गया था, एल ब्रूस सेफेस्ट ओपनर है, ओपनर भी है, सेफेस्ट प्लेयर भी है, तो कैप्टनसी बनाओ। मुझे लगता है जनता इनके साथ ही जाएंगे एज अ कैप्टन। समीर नायक अब अगर बनाना है तो ball first, sorry bat first captain बनाओ, बैट सेकंड वीसी बनाओ, क्योंकि बैट सेकंड में मुझे लगता है कि बैटिंग के चांसेस थोड़े से कम थे, ज़्यादा नहीं थोड़े से कम थे गाइस, मतलब वो मेंटली थोड़ा प्रेशर भी होता है ना टारगेट का। अविनाश पाई इफ ओपन मालूम तो नहीं चलेगा, बट हाँ सबसे अच्छा पंत है इस मैच में अविनाश पाई। ये रहा मेरा फिलहाल टीम, जहाँ पे मैं सपना इलेवन का बात तो कर नहीं सकता, बट यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम कॉम्बिनेशन के साथ आप रख सकते हो, जहाँ पे नायक है वीसी, कैप्टन है ब्रूस। देखो मैंने क्या किया, मैंने ना अतोलोई जो वन डाउन खेला था मैंने लिया और एक ओवर डाला था, ठीक है। मैंने गाउस को तो सबको लेना है, सब लेंगे इनको। अब देखो जी वेस्ट को ट्राई किया, फिलहाल जो वन डाउन खेला था। अब मैंने किसको नहीं लिया, मैंने नहीं लिया ए तरार, जो गाइस लास्ट मैच में बैटिंग बहुत नीचे किया था, तो मैं इस रिस्क से नहीं लिया कि ये अगर फिर से नीचे करता है तो गाइस क्या होगा, हम लोग का कुछ नहीं होगा, खराब हो जाएगा टीम। अतोलोई है हमारे पास एक, और एक आधा शायद वो नदीम हुसैन है, डिफेंशियल ट्राई करने से करो, फिलहाल तो मैं नहीं ले रहा। तो ये रहा मेरा फिलहाल update. For future update, for final update Telegram join हो जाना। मिलते हैं गाइस मैच टाइम पे, बाय।